हेलो एवरीवन, मैं श्याम शर्मा स्वागत करता हूं आपके अपने all about physical education channel में। तो चलिए शुरू करते हैं। ये हमारा DSSSB series का ट्वेल्थ पार्ट है। इलेवेंथ पार्ट है हमने स्पोर्ट्स ऑर्गेनाइजेशन टॉपिक कवर किया था। लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहां जाके देख सकते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो चैनल को Like एंड Subscribe करना मत भूलिएगा। तो चलिए आगे बढ़ते हैं अपने वीडियो में। आज का अपना टॉपिक है नेशनल स्पोर्ट्स अवार्ड। जितने भी इंडिया के नेशनल स्पोर्ट्स अवार्ड हैं उनके बारे में आज हम जानेंगे डिटेल में कि वो क्या होते हैं, उनमें क्या-क्या दिया जाता है प्लेयर्स को और किन प्लेयर्स को वो चीज़ दी जाती है। ओके, तो चलिए जानते हैं डिटेल में। जैसे कि नेशनल स्पोर्ट्स अवार्ड अपने कौन-कौन से होते हैं। द्रोणाचार्य अवार्ड हो गया, ठीक है, राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड हो गया, अर्जुना अवार्ड हो गया, ये सारे हमारे नेशनल स्पोर्ट्स अवार्ड हैं इंडिया के। ओके, तो चलिए शुरू करते हैं अपने पहले अवार्ड से। हमारा पहला अवार्ड है राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड। ठीक है, जैसे कि आप देख सकते हैं राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड, नाम से ही पता चल रहा है कि राजीव गांधी, ठीक है, राजीव गांधी के नाम पे ये रखा गया। क्यों रखा गया है? क्योंकि राजीव गांधी अपने फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर थे, ठीक है, और दूसरी बात ये थी कि वो बहुत ही ज़्यादा प्यार करते थे स्पोर्ट्स को, बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता था उनको स्पोर्ट्स, इसलिए उनके नाम पे यह अवार्ड रखा गया था, राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड। ठीक है, और अगर ऑफिशियली नेम की बात करें राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड का, तो इसका ऑफिशियली नेम है Rajiv Gandhi Khel Ratna award in the sports and games. Okay, ये स्पोर्ट्स में सबसे बड़ा अवार्ड होता है, it is a highest sporting honour. किसी भी स्पोर्ट्स पर्सन को अगर ये मिलता है अवार्ड, ये सबसे बड़ा स्पोर्टिंग ऑनर होता है, सबसे बड़ा सम्मान होता है किसी भी प्लेयर के लिए, किसी भी स्पोर्ट्स पर्सन के लिए। ठीक है, और रही बात ये कौन देता है, ये ministry of youth affairs and sports के द्वारा दिया जाता है और सालाना दिया जाता है, मीन्स एवरी ईयर ये जो अवार्ड है वो प्लेयर्स को दिया जाता है। ठीक है, अब बात आती है कि ये स्पोर्ट्स अवार्ड किसको दिया जाता है। उन प्लेयर्स को दिया जाता है जो फोर इयर्स तक बहुत ही अच्छा परफॉर्म करते हैं, मीन्स आउटस्टैंडिंग परफॉर्मेंस होती है इंटरनेशनल लेवल पे। ध्यान रखिए कि इंटरनेशनल लेवल पे जिन भी स्पोर्ट्स पर्सन की कंटिन्यू फोर इयर्स तक बहुत ही अच्छी परफॉर्मेंस होती है उनको ये अवार्ड दिया जाता है, इस अवार्ड से सम्मानित किया जाता है। तो चलिए जानते हैं इस अवार्ड में मिलता क्या है। इस अवार्ड में मेडल मिलता है, सर्टिफिकेट मिलता है, कैश प्राइस मिलता है साढ़े सात लाख का, सेवन पॉइंट फाइव लाख का कैश प्राइस मिलता है। तो चलिए जानते हैं कि ये सबसे पहली बार ये अवार्ड कब दिया गया। ये अवार्ड 1991 से 1992 के बीच में सबसे पहली बार दिया गया था और उन लोगों को दिया गया था जिनकी परफॉर्मेंस एक साल में बहुत अच्छी थी। बट 2014 में एक एडवाइजरी जारी हुई जिसके बाद जिसमें मिनिस्ट्री ने इस रूल को रिवाइज्ड कर दिया। क्या किया उन्होंने कि उन प्लेयर्स को ये अवार्ड दिया जाएगा जिनकी परफॉर्मेंस फोर इयर्स तक बहुत अच्छी आउटस्टैंडिंग रहेगी at the national level. Outstanding मतलब अपने देश के लिए मेडल लेके आ रहे हैं। और ये रूल कब चेंज हुआ था? ये रूल हुआ था फैब 2015 में, फरवरी 2015 में ये रूल चेंज हुआ था। बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो चलिए जानते हैं कि पहली बार ये अवार्ड किसको मिला और कौन से ईयर में मिला था। देखिए चेस में मिला था सबसे पहली बार ये अवार्ड। और रही बात किसको मिला था, विश्वनाथ आनंद जी को मिला था, उनको हम ग्रैंड मास्टर भी कहते हैं, ठीक है। क्या नाम है? Grand master. चेस के ग्रैंड मास्टर कौन है? विश्वनाथ आनंद जी। उनको कब मिला था? 1991 से 1992 के बीच में। ओके, अब आते हैं सेकंड। सेकंड है पंकज आडवाणी जी। ये कौन है? ये वो स्पोर्ट्स पर्सन है अभी तक के, ये वो स्पोर्ट्स पर्सन है अभी तक के जिनने दो स्पोर्ट्स डिसिप्लिन में ये अवार्ड जीता है। एक बिलियर्ड्स में जीता है, एक स्नूकर में जीता है, ठीक है। बहुत ही इंपॉर्टेंट है, एक ही ऐसे प्लेयर है जिनने दो स्पोर्ट्स डिसिप्लिन में ये अवार्ड जीता है। अब आता है एक और इम्पॉर्टेंट पॉइंट कि कौन-कौन से साल में ये अवार्ड दिया ही नहीं गया था। वो है हमारा 2008 और 2014 में ये अवार्ड किसी को भी नहीं दिया गया था, ठीक है। बहुत ही इंपॉर्टेंट, एग्जाम में पूछ सकते हैं कि कौन से वो ईयर हैं जिसमें अवार्ड दिया ही नहीं गया राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड। तो हमारा क्या आंसर होगा? 2008 और 2014। ओके, अब आते हैं लेटेस्ट विनर के। अभी अभी किनको मिला है राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड? तो 2019 में मिला था ये अवार्ड, दीपा मलिक को मिला था पैरालंपिक में, और, और बजरंग पुनिया को मिला था फ्री स्टाइल रेसलिंग में। ओके, तो यही था हमारा राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड में। ये हमारा राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड है। तो चलिए चलते हैं अब अपने नेक्स्ट अवार्ड पे, जो कि हमारा द्रोणाचार्य अवार्ड। द्रोणाचार्य जी को हम सब जानते हैं, महाभारत से रिलेटेड है। द्रोणाचार्य कौन थे? गुरु थे। तो ऑब्वियस सी बात है ये किसी गुरु को ही ये अवार्ड दिया जाता है, ठीक है। अब आते हैं पहले द्रोणाचार्य अवार्ड पे। इसको ऑफिशियली जो हम कहते हैं वो Dronacharya award of outstanding coaches in sports and game, ठीक है। आउटस्टैंडिंग परफॉर्मेंस होती है जिन कोचेस की स्पोर्ट्स और गेम में, ये उनके लिए होता है, ठीक है। अब ये भी सालाना मिलता है, एवरी ईयर ये दिया जाता है, ठीक है। सेकंड पॉइंट आप देख सकते हैं, एवरी ईयर ये अवार्ड दिया जाता है। अब इस अवार्ड में दिया क्या जाता है, तो चलिए जानते हैं इस अवार्ड में दिया क्या जाता है। इस अवार्ड में एक ब्रॉन्ज का स्टैचू दिया जाता है, द्रोणाचार्य जी का एक सर्टिफिकेट दिया जाता है, सेरेमोनियल ड्रेस दी जाती है। सेरेमोनियल ड्रेस मतलब जो फंक्शन होता है उसमें वो ड्रेस पहनना होती है, लाइक कोट होगा, आपने देखा होगा कि जितने भी अवार्ड लेने जाते हैं ज़्यादातर लोग, उनके पास एक कोट होता है। ओके, और क्या दिया जाता है? कैश प्राइस दिया जाता है 5 लाख रुपए। ओके, और ये किसको दिया जाता है? ये स्पोर्ट्स अवार्ड उन कोचेस को दिया जाता है जिनकी टीम या फिर किसी भी स्पोर्ट्स पर्सन को जिनको वो ट्रेन कर रहे हैं वो इंटरनेशनल लेवल पे बहुत ही अच्छा परफॉर्म कर रही है over a period of 4 years, 4 साल तक बहुत ही अच्छा परफॉर्म करती है, तो उन कोचेस को ये अवार्ड दिया जाता है। ओके, तो ये देख सकते हैं, ये स्टैचू है, आप देख सकते हैं, ये अवार्ड मिलता है द्रोणाचार्य जी का। और रही बात ये अवार्ड कब इंट्रोड्यूस हुआ था, ये अवार्ड 1985 में इंट्रोड्यूस हुआ था। पहले विनर कौन थे इस अवार्ड के? वो थे ये बालचंद्र भास्कर भागवत थे रेसलिंग के, ओम प्रकाशन भारद्वाज बॉक्सिंग के थे और ओ एम, ओ एम नाबेर एथलेटिक के थे, उनको ये फर्स्ट टाइम दिया गया था। और अब हम लेटेस्ट की बात करें कि लेटेस्ट अभी अभी ये किसको मिला है, ये अवार्ड मिला है मोहिंद्र सिंह ढिल्लोन एथलेटिक के प्लेयर थे, रणवीर सिंह को मिला था जो कबड्डी के थे, यू बिमल कुमार जो बैडमिंटन के थे, संदीप गौतम जो टेबल टेनिस के थे और संजय भारद्वाज जो क्रिकेट के थे उनको मिला था। और ये पटेल जी हैं जो हॉकी के, इनको भी ये अवार्ड लेटेस्ट अभी मिला है, ये आप देख सकते हैं। ओके, तो चलिए इसी के साथ आते हैं अपने नेक्स्ट अवार्ड पे जो कि है ध्यानचंद्र अवार्ड। मेजर ध्यानचंद जी का नाम सबने सुना होगा, बहुत ही अच्छे हॉकी प्लेयर थे, इनके नाम पे ये अवार्ड रखा गया है। ठीक है, ऑफिशियली इस अवार्ड को हम बोलते हैं Dhyanchand award for the life time achievement in the sports and game. ठीक है, क्या था? Dhyanchand award for the life time achievement in the sports and games. अब आते हैं इसमें क्या-क्या मिलता है। इसमें एक स्टैचू मिलता है, सर्टिफिकेट मिलता है, सेरेमोनियल ड्रेस मिलती है, कैश प्राइस मिलता है 5 लैक्स। अभी 5 लैक्स मिलता है, बट पहले क्या था? बट पहले 3 लाख मिलता था। 2009 में ये रिवाइज होके 5 लाख हो गया, जो अब तक चलता हुआ आ रहा है कैश प्राइस। ओके, अब रही बात ये स्टार्ट कब हुआ था, इंट्रोड्यूस कब हुआ था ये अवार्ड? ये अवार्ड 2002 में इंट्रोड्यूस हुआ था। और रही बात फर्स्ट विनर की, फर्स्ट विनर कौन थे इस अवार्ड के? सहुराज वीरेंद्र जो कि बॉक्सिंग के थे, अशोक दीवान जो हॉकी के थे, और, और अर्पणा घोष जो बास्केटबॉल की खिलाड़ी थी, प्लेयर थी। ओके, अब बात करें लेटेस्ट विनर की, मैनुअल फ्रेडरिक जो कि हॉकी के हैं, आरू बसाक जो टेबल टेनिस के हैं, मनोज कुमार रेसलिंग, नितिन जी हैं टेनिस के, और ये आर्चरी के प्लेयर है जिनको ये लेटेस्ट अवार्ड मिला था। ओके, तो चलिए इसी के साथ चलते हैं अपने नेक्स्ट अवार्ड पे जो कि है Tenzing Norgay national adventure award. ये कब इंट्रोड्यूस हुआ था? ये 1993 में इंट्रोड्यूस हुआ था। और रही बात एडवेंचरस अवार्ड है, मींस एडवेंचर के जितने भी चीज़ें होती हैं लाइक माउंट क्लाइंबिंग हो गया या जितने भी एडवेंचरस स्पोर्ट्स हैं उनमें ये अवार्ड दिया जाता था। अब बात करें इंट्रोड्यूस की तो कब हुआ था? 1993 में ये इंट्रोड्यूस हुआ था। और ये हाईएस्ट नेशनल अवार्ड है for the adventure sports in India. ये सबसे बड़ा अवार्ड है एडवेंचर स्पोर्ट्स इंडिया में। ठीक है, जितने भी एडवेंचर स्पोर्ट्स होते हैं इंडिया में सबसे बड़ा अवार्ड कौन सा है? Tenzing Norgay national award. Okay, अब रही बात ये किस कैटेगरीज में दिया जाता है, ये इनकी 4 कैटेगरीज होती हैं ये एडवेंचर्स की। पहला क्या होता है? लैंड, दूसरा सी, फिर एयर, और आखिरी क्या है? A award for the life time achievement. ठीक है, लाइफ टाइम अचीवमेंट जिनके भी होंगे उनको ये अवार्ड भी दिया जाता है। तो 4 कैटेगरीज हो गई, आप सबको पता चल गया। ठीक है, अब रही बात इसमें दिया क्या जाता है, इसमें एक स्टैचू दिया जाता है, ये देखिए ये स्टैचू हो गया, ये दिया जाता है, सर्टिफिकेट दिया जाता है, कैश प्राइस दिया जाता है कितने का? 5 लाख, 5 लाख रुपीज़ का कैश प्राइज दिया जाता है। तो चलिए बात करते हैं कि ये स्पोर्ट्स अवार्ड किसके नाम पे है। ये स्पोर्ट्स अवार्ड एक नेपाली इंडियन के नाम पे है जो शेरपा माउंटेनियर थे। उनका नाम क्या था? तेंजिंग नोर्गे था, ठीक है। शेरपा तेंजिंग नोर्गे उनका नाम था। उन्होंने क्या किया था? उन्होंने माउंट एवरेस्ट समिट किया था, मतलब माउंट एवरेस्ट पे चढ़ाई की थी पूरी टॉप तक। और कब की थी? 29 मई 1953, 29 मई 1953 में उनने एवरेस्ट समिट किया था। ओके, अब बात करते हैं कि फर्स्ट विनर कौन है इस अवार्ड का। वो है अर्पणा कुमार, जिन्हें 2008 में यह अवार्ड जीता था। ओके, किसके नाम पे दिया गया था? शेरपा तेंजिंग नोर्गे के नाम पे। उन्होंने क्या किया था? उन्होंने एवरेस्ट समिट किया था। कब किया था? 29 मई 1953 में किया था। ओके, तो चलिए आगे बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट अवार्ड पे, जो कि हमारा Arjuna award. Arjuna award start हुआ था, ये कब इंट्रोड्यूस हुआ था? 1961 में ये इंट्रोड्यूस हुआ था। ये अवार्ड 15 अवार्ड एक साल में दिए जाते हैं, ठीक है। सिंपल सिंपल बताता हूँ, 15 अवार्ड एक साल में दिए जाते हैं, ठीक है। हर एक स्पोर्ट्स के लिए एक अवार्ड होता है और फिजिकली चैलेंज के लिए भी एक अवार्ड होता है, ठीक है। इससे ज़्यादा अवार्ड नहीं दिए जाते हैं, बट हाँ कुछ कंडीशंस होती है जिसमें ये अवार्ड दे भी दिए जाते हैं। एक साल में कितने अवार्ड दिए जाते हैं? 15। तो चलिए बात करते हैं कि ये स्पोर्ट्स अवार्ड किनको दिया जाता है। ये स्पोर्ट्स अवार्ड उन लोगों को दिया जाता है जो प्रीवियस 4 इयर्स में इंटरनेशनल लेवल पे बहुत ही अच्छी परफॉर्मेंस देते हैं और उनके अंदर अच्छी क्वालिटीज़ होती हैं, गुड क्वालिटीज़ ऑफ लीडरशिप होती है, डिसिप्लिन होता है और स्पोर्ट्समैनशिप भी उनके अंदर होती है। ओके, अब इस अवार्ड में दिया क्या क्या जाता है? इस अवार्ड में 5 लाख रुपए का कैश प्राइस दिया जाता है, एक ब्रॉन्ज स्टैचू दिया जाता है ऑफ अर्जुन, अर्जुन का स्टैचू दिया जाता है ब्रॉन्ज का, और एक स्कॉल ऑफ ऑनर भी दिया जाता है। ओके, क्या क्या दिया जाता है? 5 लाख रुपए, ब्रॉन्ज का स्टैचू अर्जुन का और स्कॉल ऑफ ऑनर। ओके, अब रही बात यह अवार्ड सबसे पहली बार किसको मिला था? ये सबसे पहली बार अवार्ड मिला था सलीम दुरानी, जो कि क्रिकेट के प्लेयर। और ये दो बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट हैं। मेहा शाह बैडमिंटन की खिलाड़ी हैं, वो फर्स्ट वुमेन है जिनको यह अवार्ड मिला था। कब मिला था? 1962 को। किनको मिला था? मेहा शाह। उनका गेम क्या था? उनका गेम था बैडमिंटन। जो कृष्णा दास है उनको अर्जुना अवार्ड फर्स्ट टाइम मिला था in the field of archery. Archery की फील्ड में सबसे पहली बार किसको अवार्ड मिला? कृष्णा दास को मिला था। कब मिला था? 1961 में मिला था। ओके, तो चलिए अपने नेक्स्ट अवार्ड पे आते हैं जो कि है राष्ट्रीय खेल प्रोत्साहन पुरस्कार। प्रोत्साहन मतलब क्या होता है? मोटिवेशन। ओके, मोटिवेशन देना हो गया एक तरह से। अब बात करते हैं कि ये अवार्ड किसको, ये एक तरह की स्कीम है इंडियन गवर्नमेंट की, ठीक है। ये कब इंट्रोड्यूस हुई थी? ये 2009 में इंट्रोड्यूस हुई थी। कब हुई थी? 2009 में ये स्कीम इंट्रोड्यूस हुई थी। ये स्कीम इसलिए स्टार्ट हुई थी ताकि जो कॉर्पोरेट्स हैं और स्पोर्ट्स प्रमोटिंग बोर्ड्स हैं, ठीक है, उनका involvement for the development of sports in the country. Sports country का जो स्पोर्ट्स है उसका लेवल है, उनको डेवलप करने के लिए उनका इन्वॉल्वमेंट हो, इसलिए ये स्कीम इंट्रोड्यूस हुई थी, ठीक है। इस स्कीम के 4 कैटेगरीज हैं। पहली है Identification and nutrition of building youth talent, ठीक है। कोई भी कॉर्पोरेट या स्पोर्ट्स प्रमोटिंग बॉडी अगर आइडेंटिफाई करती है एंड न्यूट्रिशन देती है किसी भी यूथ को, टैलेंट को फाइंड करती है, तो उनको इस कैटेगरी में वो अवार्ड दिया जाता है, ठीक है। सेकंड हमारा कैटेगरी है हमारा encouragement of the sports through corporate social responsibilities, CSR जिसको हम बोलते हैं। और थर्ड वन है हमारा employment of the sports person and the sports welfare measures. और फोर्थ वन हमारा है स्पोर्ट्स डेवलपमेंट। इन चारों कैटेगरी में जो भी संस्था हो गई या कॉर्पोरेट कंपनी हो गई या स्पोर्ट्स प्रमोटिंग बॉडी हो गई, अच्छा परफॉर्म करती है तो वो इस स्कीम में अप्लाई करके ये अवार्ड जीत सकती है। ओके, तो चलिए आते हैं अपने नेक्स्ट अवार्ड पे, जो कि है हमारा मौलाना अब्दुल कलाम आज़ाद ट्रॉफी। ये ट्रॉफी यूनिवर्सिटीज़ को दिए जाती हैं। ये ट्रॉफी मौलाना सैयद अब्दुल कलाम जी के नाम पे है, जो हमारे फर्स्ट एजुकेशन मिनिस्टर थे, ठीक है। कौन थे? First education minister Maulana Syed Abdul Kalam ji थे, उनके नाम पे ये ट्रॉफी रखी गई है। ये ट्रॉफी कब स्टार्ट हुई थी, कब इंट्रोड्यूस हुई थी? ये ये हुई थी 1956 से 1957, मीन्स इस ईयर में ये पहली बार ये ट्रॉफी दी गई थी। कौन देता है? Ministry of education government of India. कौन देता है? Ministry of education government of India इस ट्रॉफी को देता है। अब चलिए बात करते हैं कि ये किन यूनिवर्सिटीज़ को मिलता है। आप सबको पता है इंटर यूनिवर्सिटी लेवल पे मैचेस होते हैं। पहले नॉर्थ जोन, ईस्ट जोन होता है, ठीक है, वेस्ट जोन होता है, साउथ जोन होता है, सेंट्रल जोन होता है। फिर इनसे जो भी टीम्स बाहर निकल के आती हैं, फिर इंटर यूनिवर्सिटी टूर्नामेंट्स होते हैं। तो इंटर यूनिवर्सिटी टूर्नामेंट में जो भी टॉप 3 यूनिवर्सिटीज़ होती हैं उनको ये अवार्ड दिया जाता है। जो फर्स्ट रैंक पे होता है उसको 15 लाख रुपए का प्राइज़ मिलता है। जो सेकंड रैंक पे होता है, होता है उनको 7.5 लाख रुपए का मिलता है, 7.5 लैक्स का मिलता है। और जो हमारी थर्ड पोजीशन पे यूनिवर्सिटी होती है उसको 4.5 लाख, 4.5 लाख रुपीस का प्राइज़ मिलता है। अब बात करें कि पहली कौन सी यूनिवर्सिटी थी जिसने यह अवार्ड जीता था, वो थी हमारी बॉम्बे यूनिवर्सिटी। और रही बात लेटेस्ट यूनिवर्सिटी की, वो हमारी पंजाब यूनिवर्सिटी चंडीगढ़ है, जिसने मौलाना अब्दुल कलाम आज़ाद ट्रॉफी जीती थी। ओके, ये हमारी ट्रॉफी आप देख सकते हैं, ट्रॉफी के साथ कैश प्राइस मिलता है उनकी रैंकिंग के हिसाब। तो चलिए इस वीडियो में इतना ही, इसी के साथ इस वीडियो को समाप्त करते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा चैनल को। जय हिंद, जय भारत।